अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बनाने वाले हैं राजस्थानी कढ़ी पकौड़ा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। एक गंज में हम डालेंगे डेढ़ कप के करीब दही। तो दही को अच्छी तरह हमने फेंट लिया है और दही हमने यहाँ थोड़ा खट्टा लिया है। एक कप बेसन, बेसन को हमने छान लिया है। अगर आप कढ़ी नॉर्मल पसंद करते हैं तो फिर एक कप बेसन डालें। अगर आप कढ़ी को थोड़ा सा गाढ़ा पसंद करते हैं तो फिर इसमें थोड़ा सा बेसन और बढ़ा लें। तो ये डाल देंगे। एक टीस्पून अदरक का पेस्ट, एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर और दो टीस्पून डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी इसमें थोड़ी सी ज़्यादा जाएगी। वन एंड हाफ टी स्पून डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक गिलास के करीब डालेंगे इसमें हम पानी और इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो मिक्स आप अच्छी तरह कर लें, इसमें एक भी लम्स ना रहने दें। अब इसमें हम डालेंगे चार से पाँच गिलास पानी। तो इसमें हमने पाँच गिलास के करीब पानी डाला है और आप यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ना ज़्यादा गाढ़ी है और ना ज़्यादा ये पतली है, क्योंकि अभी कढ़ी पकेगी तो ये गाढ़ी होगी। अगर आपको यहाँ पर कढ़ी थोड़ी गाढ़ी लगती है तो फिर आप इसमें एक गिलास के करीब पानी और डाल दें। तो अब हम गैस को चालू करेंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए तीस से चालीस मिनट पका लेंगे। तीन से चार साबुत हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा डालेंगे करी पत्ता। गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई पर रखेंगे और इसे थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। कढ़ी को पकाते हुए चालीस से पैंतालीस मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि कढ़ी यहाँ पर पक गई है और थोड़ी ये गाढ़ी हो गई है। तो कढ़ी को आप थोड़ा सा चख कर चेक कर लें, अगर ये कच्ची लगती है तो फिर आप इसे थोड़ा सा और पका लें। तो अब इसे हम रखेंगे एक तरफ और यहाँ पर हम इसके पकौड़े तैयार कर लेते हैं। पकौड़े तैयार करने के लिए दो से ढाई कप हमने बेसन लिया। इसमें हम थोड़े से पाउडर मसाले मिलाएंगे। तो हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून नमक। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक मीडियम साइज की प्याज और चार से पाँच हरी मिर्च, इसे हमने बारीक काट लिया है, ये डाल देंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ी सी डालेंगे हम इसमें पालक। तो एक कप के करीब बारीक कटी हुई पालक, one four teaspoon baking soda. चलिए तो ये सारी चीज़ों को बेसन में अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे और बैटर को हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा पतला या बहुत गाढ़ा नहीं रखेंगे, मीडियम ही रखेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए बैटर ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ज़्यादा ये पतला है। चलिए तो हम बनाएंगे इसके पकोड़े। कढ़ाई में हमने तेल को गरम कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे ये पकोड़े।
एक से दो मिनट के बाद में अब इसे हम पलटेंगे। पकौड़े को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो गैस की फ्लेम को हम यहाँ थोड़ा सा मद्दा कर लेंगे ताकि पकौड़े अंदर तक अच्छे से पक जाएं। पाँच से सात मिनट लगे और आप यहाँ देख सकते हैं कि पकौड़ों पर अच्छा सा कलर आ गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। बाकी के पकौड़ों को भी इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे। तो ये पकौड़ों को हमने फ्राई कर लिया है। अब इसे हम डालेंगे कढ़ी में। चलिए, तो ये कढ़ी तैयार है। इसे हम ढक कर रखेंगे एक तरफ और इसका तड़का तैयार कर लेंगे। कढ़ी में तड़का लगाने के लिए सात से आठ लहसुन की कलियों को बारीक काट लिया है और तीन से चार साबुत लाल मिर्च, एक टीस्पून मेथी दाना और एक टीस्पून जीरा और राई दोनों को मिलाकर एक टीस्पून लिया है। थोड़ा सा करी पत्ता और दो पिंच हींग ली है। तड़का पैन में एक टेबल स्पून के करीब हमने तेल को गरम कर लिया है। सबसे पहले हम ये लहसुन डालेंगे और लहसुन को हल्का सा फ्राई करेंगे। गैस को यहाँ पर हमने थोड़ा सा मद्दा ही रखा है। लहसुन जब अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसमें हम डालेंगे मेथी दाना, जीरा, राई और ये हींग। अब गैस को हम बंद करेंगे और इसमें डालेंगे करी पत्ता और ये साबुत लाल मिर्च। बारीक कटा हरा धनिया डाल देंगे। एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए कड़ी पकौड़ा बनकर तैयार है। अब इसे हम करेंगे डिश आउट। तो लीजिए कड़ी पकौड़ा बनकर तैयार है। आप इसे ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसे रोटी चावल के साथ खाएं या फिर पूरी पराठे के साथ, ये सभी से बहुत अच्छी लगती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली एक नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होते हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।